रूस में बसा कजान शहर इस समय सत्ता का केंद्र बना हुआ है ब्रिक्स सम्मेलन में रूसी रास्ट्रपती व्लादिमीर पुतिन की मेजबानी में कई देशों के प्रमुक एक साथ जुड़ गए हैं जुसमें सब की नजरें एशिया की दो बड़ी पावर चीन और भारत मोदी और शी जिंपिंग का एक साथ एक छट की नीचे होना यकीनन बड़ी खबर है मगर एहम सवाल है कि चार साल के टकराव और गतिरोद के बाद चीन के तेवर नरम कैसे पड़ गए और प्रियम मोदी और जिंपिंग बातचीत की टेबल तक कैसे पहुचे और साथ ही इस सैन गतिरोद को सुलजाने में पुतिन की क्या भूमिका रही तो पहले से शुरू करते हैं 1962 की जंग के बाद अतीत में बेमुश्किल ही ऐसा मौका आया जब भारत और चीन के सैनिक सीमा पर लहू लुवान हुए फिर 15 जून 2020 को गलवान घाटी पर जो कुछ हुआ उसने ए फिर आया साल 2022 जब रूस ने अमरीका की ठंकियों को दरकिनार कर यूकरेन पर धावा बोल दिया पूरी दुनिया बेशक दो खेमों में बटी नजर आई लेकिन यूकरेन का समर्थन करने वाले देशों की संख्या रूस के तुल्ला में कहीं ज्यादा रही लेकिन पावर ब के बाद एक प्रतिबंध लगाते जा रहे थे एक्सपर्ट का मानना है कि तब ही पुतिन समझ गए थे कि अमरीका को टक्कर देने के लिए रूस के लिए भारत और चीन का सपोर्ट बहुत जरूरी है लेकिन गलवान की घटना के बाद से भारत और चीन के बीच के कोल्ड व लगाल ने भी चीन के विदेश मंतरी वांगी से मुलकात की थी कई रिपोर्ट में कहा गया कि बेशक उस समय इन मुलकातों को सामान बैठोकों के तौर पर देखा गया लेकिन दोनों देश सैन गतिरोध सुलजानी की दिशा में काम कर रहे थे और ये भी कहा गया कि दोनों अग्रिमेंट में पुतिन ने एक बड़ी भूमिका निभाई इसके बाद लाओस में भी दोनों देशों के विदेश मंतरियों ने मुलकात कर लेसी गतिरोध को ततकाल खत्म करने पर जोड़ दिया और सितंबर में रूस के राष्ट्रपती पुतिन के साथ राष्ट्री दोरान हुई बातचीत और निसकर्शों से पुतिन को वाकिफ कराने के लिए दोवाल उनसे मिले थे लेकिन एक्सपर्ट का कहना है कि पुतिन से दोवाल की मुलकाती असली वज़ा चीन के साथ भारत के सैन निगतिरोध को खत्म करना था और भारत और चीन के बीच हुए इ देश मंतरी वांग यी से भी मिले थे पर बंद कमरे में दोनों देशों के प्रतिनिधियों से पुतिन के मुलकात के अजंडा बाहर नहीं आ पाया जुस पर कई एक्सपर्ट्स ने खुल कर जाहिर किया कि पुतिन के साथ हो रही ये बैटके LAC पर चार साल से जारी सैन की कवायत थी इस समय दुनिया कई मोचों पर जंग लड़ रही है फरवरी 2022 में यूकरेन पर रूस के हमले से दुनिया में एक नई जंग शुरू हुई लेकिन ये सिर्फ शुरुआत थी इसके बाद मिडल इस्ट के कई देश जंग की आग में कूत पड़े यूकरेन पर र दोर दिया और इसमें कोई दोराय भी नहीं है कि ब्रिक्स की मजबूती पूरी तरह से भारत और चीन से जुड़ी हुई है इसलिए पुतिन ने दोनों देशों के बीच चल रहे सैन ने गतिरोत को खत्म करने में दिल्चस्पी भी दिखाई पर सवाल यही है कि जब जुला देश देना चाहते थे वो यह दिखाना चाहते थे कि उनकी पहल से दोनों देश बातचीत की मेश तक आप आए हैं और ब्रिक्स की ताकट घटने के बजाए लगतार बढ़ गई है तो भारत चीन के बीच बढ़ती नजदीकियों और पुतिन के रोल पर आपका क्या सोचना आप हमें कॉमेंट सेक्शन में बताएं अबे के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में शुक्रिया